हाई फेंज नमस्ते और वेलकम टू माई चैनल दोस्तो आज मैं आपको एक ऐसे तेल के बारे में बताऊंगी जो हमारे बालों को स्ट्रोंग, हिल्दी, शाइनी बनाने के लिए बहुत ही अच्छा होता है दोस्तो ये तेल बनाने के लिए हमें चाहिए स्वीट आमंड ओयल, मैं यहाँ पर डाबर रोगान बादम शिरिन का इस्तेमल कर रही हूँ और चाहिए विटमिन E कैपसूल, मैं यहाँ पर EVN 400 विटमिन E कैपसूल का इस्तेमल कर रही हूँ सबसे पहले काज के बोल में लगपक 1 टेबल स्पून आमंड ओयल मैं डाल लूँगी उसके बाद एक सेप्टिपिन के मदश से विटमिन E कैपसूल पर छेत करूँगी और कैपसूल में जो एक्स्ट्रैक्ट है वो मैं निकाल लूँगी एक्स्ट्रैक्ट निकालने के बाद मैं दोनों को अच्छी तरह से मिला लूँगी दोस्तों आमंड ओयल हमारे बालों के लिए और आमारी स्कीन के लिए बहुत यह अच्छा होता है क्योंकि इसमें हैं ओमेगा 3, fatty acid, vitamin E, K, B, complex, lots of minerals जैसे calcium, zinc, manganese, phosphorus, potassium, etc दोस्तों यह तेल हमारे बालों में और scalp में एपलाई करने से सीफ हमारे बाल स्ट्रॉंग नहीं होते शाइन नहीं करते उसके साथ हमारे scalp में होने वाले dandruff को दूर करते हैं और हमारे बालों में जो follicles होते हैं उसको healthy करने के लिए जो जो vitamins की जरूरत होते हैं उसको भी provide करते हैं अइन दोस्तों अभि मैं आपको दिखाऊंगी कैसे यह तेल हमारे बालों में एपलाई करना है सबसे पहले मैं मेरे बालों मेरे finger tip के मदद से मेरे scalp पर पहले यह तेल एपलाई करूँ गी उसके बाद मैं धीरे-धीरे मेरे बालो पर ये तेल एपलाई करूँगी दोस्तो बालो पर कैसे तेल एपलाई करना है और तेल मसाज करना है इसके उपर मेरा दो वीडियो है आप चाहें तो देख सकते हैं उसका लिंक मैं मेरे डेस्ट्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी दोस्तो अभी मैं फिंगर टीप के मदद से स्कालपर अपलाई कर रही हूँ अभी मैं उसको सार्कूलर मुशन में थोड़ा मसाज करूंगी दोस्तो हमारे माथे पर टेल अपलाई करने का सबसे अच्छा जरीया होता है हमारे फिंगर टीप्स हमारे माथे पर बहुत सरे प्रेशर पॉइंट्स होते हैं अगर हम हमारे फिंगर टीप्स के मदद से बाल स्कालप पर टेल अपलाई करें तो जो प्रेशर पॉइंट होता है वह पर प्रेशर परते हैं। और इससे हमारे स्कालप पर ब्लाट सर्कूलेशन अच्छा होता है और blood circulation अच्छा होने से हमारे बालों का जो volume है उसमें increase होता है बालों का जो growth है उसमें increase होता है और हमारे hair related बहुत सारे problem है जो दूर होते है दोस्तों और एक बात है कि जब भी आपको तेल लगाना है तो आप try कीजिए रात में तेल लगाने की रात में तेल लगाने के बाद अच्छी दारत से आप बालों को कांगी कर लीजिए और कांगी करने के बाद दो bread बना के आप रात में सो जाए और अगले दिन सुभा उठके आप आपके बालों को श्रैंपू कर लीजिए कैदे डील में तो दो तो जब भी आप भालों में तो और टील करें तो जोडी जोडील को गय्यायरा किजिए धीरे धीरे से आपके बालों पर तेल अपलाई करना चाहिए दोस्तों जब भी आप आपके बालों पर तेल लगाए तो आप आपके बालों के टीप पर जुरूर तेल अपलाई करें क्योंकि हमारे बालों के सबसे ड्राइ एरिया होता है हमारे ये बालों के टीप लगाने के बाद मैं मेरे बालों को एक मोटे दाथ कंगी से अच्छी तरह से कंगी करके एक बान बान के रग दूंगी दोस्तों आप चाहे तो इसके बाद होट टाविल भी आपके बालों पर वैप कर सकते हैं दोस्तों आज का वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है तो लाइक कीजिएगा श्यर कीजिएगा और प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा तो आज के लिए बस इतना ही फीर मिलेंगे मेरे अगले वीडियो में तब तक के लिए स्टे हेल्दी बी पॉजिटीव ठाटा बाई and have a good day ठाटा